आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question से आपसे बोला गया कि CaCl2 जो है ये आपका एग्जाम्पल होगा, इनमें से किसका, ये आपसे पूछा गया, राइट। सो देखो बेसिकली आपको बताना है कि किस टाइप का सॉल्ट है, राइट। सो आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि जो हमारे पास सॉल्ट होते हैं वो बेसिकली आपके क्या होते हैं, मतलब सॉल्ट की जो फॉर्मेशन होती है वो आपकी क्या होती है, एसिड प्लस बेसिस से होती है, राइट। अब देखो होता क्या है कि अगर सपोज कर लो हमारे पास इसमें क्लासिफिकेशन हो जाती है कि अगर आपका एसिड जो है वो वीक एसिड है और आपका बेस जो है वो भी आपका वीक, सॉरी आपका क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है, सो उस केस में जो आपका सॉल्ट बनेगा यहाँ पर, क्योंकि जब आप क्या करोगे इनके बीच में रिएक्शन कराओगे, सो इनके बीच में जो सॉल्ट बनता है वो आपका क्या होगा, एक, अ, basic सॉल्ट होगा, right. That will be your basic salt, because इसमें हमारे पास क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस का इन्वॉल्वमेंट है, राइट। सिमिलरली अगर आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग एसिड है और आपके पास वीक बेस है तो उस केस में जो सॉल्ट बनता है उसे हम एसिडिक सॉल्ट कहते हैं, राइट, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास स्ट्रॉन्ग एसिड का रोल देखा जाएगा, राइट। सिमिलरली अगर हमारे पास क्या होता है कि हमारे पास कोई क्या है, आपके पास अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ आपके पास स्ट्रॉन्ग ही एसिड है एंड आपका स्ट्रॉन्ग ही बेस है, उस केस में हमारे पास जो सॉल्ट होता है उसे हम न्यूट्रल सॉल्ट भी कह देते हैं और हम क्या कह सकते हैं, नॉर्मल सॉल्ट, राइट, क्लियर। और ये जो हमारे पास एसिड और बेसिस की जो रिएक्शन होती है इन्हें हम क्या कहते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, राइट। इन्हें हम क्या कहते हैं, आपकी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, फाइन। सो ये आपको समझना होगा। तो सॉल्ट की इस तरीके से फॉर्मेशन होती है। अब अगर आपको जानना है कि CaCl2 आपका कैसा सॉल्ट है तो आपको ये देखना होगा कि आपका कौन से एसिड एंड कौन से बेस से बना हुआ है, राइट, और उनका नेचर क्या है। सो अगर देखो आप कैसे जान सकते हो, आप क्या करो सिंपली इसका हाइड्रोलिसिस करा दीजिए, राइट। जैसे हाइड्रोलिसिस मतलब इसकी वाटर के साथ रिएक्शन करा दीजिए। सो आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास फॉर्मेशन हो जाएगी किसकी, CaOH होल ट्वाइस की, राइट, प्लस आपके पास फॉर्मेशन होगी किसकी, HCl की, राइट। सो ये रिएक्शन जो है वो बेसिकली आपकी यहाँ पर क्या है, टेक प्लेस करने वाली है, फाइन। सो इस टाइप से आपके पास क्या है, कंप्लीट रिएक्शन जो है वो आपको देखने को मिलेगी, क्लियर। अब आप यहाँ पर देखोगे कि आपको पता होना चाहिए कि CaOH होल ट्वाइस जो होता है ये आपका एक स्ट्रॉन्ग बेस के स्ट्रॉन्ग बेस में आता है आपका। सिमिलरली एसिड जो है HCl ये भी आपकी क्या है, एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, राइट। सो अगर ये आपका सॉल्ट जो है वो एक स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का है, सो इट मीन्स ये आपका क्या होगा, एक नॉर्मल सॉल्ट होगा, मतलब ऑप्शन वन आपका यहाँ पर करेक्ट होने वाला है। सो अगर कभी भी आपको नेचर जानना होता है सॉल्ट का तो जस्ट उसका क्या है, वाटर के साथ रिएक्शन करा दो और देख लो कि वो कौन से एसिड एंड कौन से बेस से बना हुआ है, and then use this logic that I have told you, right. So option one correct होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।